जोति सचाजी राम नमी का तेवहार कुछ दिन में आने वाला है और हमारे इंदु धर्म में पूजा में दीपक जलाने की परंपरा है तो राम नमी के दिन भगवान हनुमान जी को किस तेल का दीपक जलाने से भगवान हनुमान परसंद होते हैं और घर में सुक्सम दिद्ध उतियर सभी संकटों का बिनास हो जाता है जैवाब अविद्धिनाथ अब शत्रा अप्रील को रामनोई का पर्व जो है पूरे देश में हरसुलास के साथ मनाया जाएगा और हनुमान जी ऐसे देवता हैं घर के सभी कस्टों को समाप्त करने वाले हैं घर में सुख सम्रिद्धी प्रदान करने वाले हैं हनुमान जी की पूजा करने से सभी देवताओं की पूजा संपन्न हो जाती है जदी आपके उपर हनुमान जी प्रसंन हैं तो समझे कि आपका सारा काम हो जाएगा तो हनुमान जी को प्रसंन कैसे करें हैं यह बात उठती है तो हनुमान जी को प्रसंन करें जदी राम नौमी के दिन हनुमान जी की पूजा करें हनुमान जी के पास दीपक जलाएं हनुमान जी को लाल फूल चड़ाएं हनुमान जी को चोला चड़ाएं और हनुमान चालीशा का पाठ करें तो हनुमान जी प्रसंद होंगे अब रही बात कि उसे दिन हम हनवान जी के समक्ष किस चीज का दीपक जलाएं, तेल का जलाएं, घी का जलाएं या किस चीज के तेल का जलाएं यह थोड़ा सा संसय की बात होती है तो इसमें संसय करने की कोई आवसेकता नहीं है, जदि आप ग्रह से परिसान है, आप के उपर ग्रह का छटर चाया है, तो आप जो है तील का तेल आप हनमान जी के पास जला करके हनमान जी की पूझा कर सकते हैं, आप घर में सुख और सम्रिद्धी चाहते हैं, तो घी का परपक जलाने से आपके घर में सुम्रिंदी और लक्श्मी होगी। आपको कस्ट है, आपको परिसानी है। आपके गर में कल हो रहा है। तो इससे बचने के लिए आप हन्वान जी को परसन्न करने के लिए सीधे तील का तेल आप दीपक में डालें और उसको जलाएं अहरमान जी को परसन करता है